इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Maulana Azad national Urdu university में पूछे गए polytechnic entrance test 2018 के solution with explanation in both language English and Hindi. बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें उर्दू लैंग्वेज की प्रॉब्लम रहती है, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उर्दू लैंग्वेज को हिंदी एंड इंग्लिश में ट्रांसलेट करके, साथ साथ आपको सॉल्विंग ट्रिक भी बताएंगे एंड एक्स्ट्रा पॉइंट भी बताएंगे। हमने 2020 के फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स के सॉल्यूशन अपलोड कर रखे हैं विथ एक्सप्लेनेशन, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। तो चलिए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पे केमिस्ट्री के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमने प्रीवियस लेक्चर में मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो 71 नंबर क्वेश्चन है, एफ ऑर्बिटल किस खोल में होगा? खोल कहते हैं शेल को, यानी एफ ऑर्बिटल किस सेल में होगा? तो ये चौथे सेल में होता है। जैसा आप जानते होंगे, पहला सेल कहलाता है के सेल, उसके बाद एल सेल होता है, उसके बाद एम सेल होता है, उसके बाद एन सेल होता है। तो एफ ऑर्बिटल जो स्टार्ट होता है चौथे सेल से, यानी एन सेल से, तो आपका ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक तश्कील ये है, यानी कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसमें से कौन सा है? तो कार्बन का एटॉमिक नंबर जानते होंगे 6 होता है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा? 1s2 2s2 2p2, 6 electron आ गए। तो इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है, तो ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, बोरॉन की अलामत ये है, यानी बोरॉन का सिंबल कौन सा है? तो बोरॉन का जो सिंबल होता है बी होता है, ऑप्शन सी होगा। बाकी ये BE जो है बेरिलियम का सिंबल है, BR जो है ब्रोमीन का सिंबल है, BA जो सिंबल है बेरियम का सिंबल है। ये आप याद रखेंगे, आपके लिए हेल्पफुल है। नेक्स्ट है 74 है, एटम से इलेक्ट्रॉन के अखराज पर बनता है। अखराज कहते हैं इलेक्ट्रॉन का रिलीज़ होना, यानी किसी एटम से इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करेंगे तो कौन सा आयन बनेगा? तो कटायन बनता है, पॉजिटिव चार्ज। नेक्स्ट है, 75 है, इनमें से सबसे ज़्यादा हिलशीदा हालत में नमक किस पानी में पाया जाता है? हिलशीदा हालत कहते हैं रिजॉल्व कंडीशन पे सबसे ज़्यादा जो सॉल्ट मिलता है समुद्र के पानी में यानी सी वाटर में, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा नमक एसासी होता है? एसासी कहते हैं बेसिक, यानी इसमें से कौन सा सॉल्ट बेसिक सॉल्ट है? तो बेसिक सॉल्ट कब होगा? जब स्ट्रॉन्ग बेस वीक एसिड के साथ कंबाइन होगा तो आपको बेसिक सॉल्ट देता है। इसमें से जो बेसिक सॉल्ट है सोडियम कार्बोनेट है, क्योंकि सोडियम कार्बोनेट स्ट्रॉन्ग बेस यानी sodium hydroxide and weak acid carbonic acid से मिलके बनता है, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, पानी में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सेरशीदा महलूल डैश कहलाता है। सेरशीदा महलूल कहते हैं सेचुरेटेड सॉल्यूशन को, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सेचुरेटेड सॉल्यूशन क्या कहलाता है? लाइम वाटर कहलाता है, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, अगर कोई महलूल यानी सॉल्यूशन नीले लिटमस यानी ब्लू लिटमस को सुर्ख यानी लाल करता है तो इस महलूल यानी इस सॉल्यूशन का पीएच ये होता है। तो आपको याद रखना है एक ट्रिक, ABR। Acid क्या करता है? ब्लू को रेड करता है। फिर अगर बेस पूछे तो बेस का क्या हो जाएगा? बेस क्या करेगा? रेड को ब्लू करेगा। तो एसिड का पीएच पूछा यहाँ पे, तो एसिड का पीएच क्या होता है? 7 से कम, तो यहाँ पे 7 से कम क्या है? 4 है, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, मादा की हालत ठोस से बराह रास्त हालत गैस में तब्दील होने का अमल डैश कहलाता है। मादा कहते हैं सब्सटेंस को, सब्सटेंस को सॉलिड फॉर्म से गैस फॉर्म में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? सब्लिमेशन कहते हैं, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, पानी का नुक्ता जोश ये है, यानी पानी का बॉइलिंग पॉइंट। तो पानी बॉयल कितने डिग्री पे होता है? 100 डिग्री सेल्सियस पे, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, इनमें से किन सालमों के दरमियान बीन सालमी कुव्वत कशिश सबसे ज़्यादा पाई जाती है कमरा की तपिश पर? इनमें से किन मॉलिक्यूल्स के दरमियान, सालमों कहते हैं मॉलिक्यूल्स को, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, सालमी कुव्वत कशिश कहते हैं इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को, सबसे ज़्यादा होगा एट रूम टेम्परेचर। तो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा किस में होता है? सॉलिड में। तो यहाँ पे देख रहे हैं CO2 एक गैस है, इसमें नहीं होगा। इथाइल अल्कोहल ये लिक्विड है, इसमें भी नहीं होगा।
H2O water ये भी लिक्विड है, नहीं होगा। लोहे की धात यानी मेटल में होगा, तो इसमें सबसे ज़्यादा होगा intermolecular force of attraction, option D होगा। नेक्स्ट है, पानी के सालमे का सालमी वज़न क्या है, यानी पानी के मोलिक्यूल्स का मोलिक्यूलर वेट क्या है। तो वाटर का मोलिक्यूलर वेट जानते होंगे कितना होता है, 18 होता है, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है, स्किन कैंसर की एक वजह है। तो स्किन कैंसर जो होता है किस वजह से होता है? ओजोन लेयर में सुराख के कारण। ओजोन लेयर आप जानते होंगे धीरे धीरे क्या हो रहा है, इसका थिकनेस बहुत कम होता जा रहा है, क्योंकि सन से जो अल्ट्रावायलेट रे निकलती है वो डायरेक्ट ओजोन होल से अर्थ पे स्ट्राइक करता है, जिसकी वजह से बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम्स आती है। तो स्किन कैंसर ओजोन लेयर में होल के वजह से होता है। नेक्स्ट है, एक उम्दा बर्क पाशीदे की मिसाल। बर्क पाशीदे कहते हैं इलेक्ट्रिक पावर जनरेट करने वाले सॉल्यूशन को। तो इसमें से कौन सा सॉल्यूशन है या एसिड है जो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट करता है? तो जनरली HCl जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, वो क्या करता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है। वो सॉल्यूशन में क्या होगा, कंप्लीट डिसोसिएट हो जाएगा और ये इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ करता है पास होने के लिए। तो आपका ऑप्शन डी होगा, हाइड्रोक्लोरिक तरशा का महलूल यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सॉल्यूशन। नेक्स्ट है, इनमें से किस महलूल का रंग नीला होता है, यानी इसमें से किस सॉल्यूशन का रंग ब्लू होता है? तो कॉपर सल्फेट जो होता है ब्लू कलर का होता है, ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है, बकमिनिस्टर फुलरीन्स दरअसल इसको कहते हैं। तो बकमिनिस्टर फुलरीन्स में आप जानते होंगे 60 कार्बन का अरेंजमेंट होता है, तो C60 को कहते हैं बकमिनिस्टर फुलरीन्स। नेक्स्ट है, एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मिकदार यानी मैग्नीट्यूड ये होती है। एंथ्रासाइट जो कोल होता है उसमें कार्बन का जो मैग्नीट्यूड होता है 92 से लेकर 98 तक होता है। अगर एवरेज निकालेंगे तो 95% होता है। इसकी हीटिंग कैपेसिटी अगर देखें, एंथ्रासाइट कोल का जो हीटिंग कैपेसिटी होता है बहुत ज़्यादा होता है with respect to other fuel, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, वह खामरा जो खमीर यानी ईस्ट में मौजूद होता है और सुक्रोज को ग्लूकोज में तब्दील करता है कहलाता है। खामरा कहते हैं एंजाइम को, वह एंजाइम जो ईस्ट में प्रेजेंस है और सुक्रोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। जनरली एंजाइम जो ईस्ट में होता है दो होते हैं, एक माल्टेज होता है, एक इन्वर्टेज होता है। तो इन्वर्टेज एंजाइम जो होता है वो सुक्रोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, तो आपका ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, वह तेल जो साबुन और मसफ़ी में इस्तेमाल होता है। मसफ़ी कहते हैं ऑयली या जो चिकना ऑयल होता है उसे कहते हैं मसफ़ी, या ग्रीसी भी कह सकते हैं, क्रीम टाइप का। साबुन और मसफ़ी में जो तेल यूज़ होता है वो होता है पाम ऑयल या कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पे खोपरे का तेल आंसर होगा। खोपरे के तेल को ही हम कोकोनट ऑयल कहते हैं। तिल का तेल ये नहीं होगा, ये पेंट में यूज़ होता है। अरंडी का तेल ये हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से। अलसी का तेल ये लिनसीड ऑयल होता है, तो ये याद रखिएगा, आपके लिए हेल्प करेगा। नेक्स्ट है, बैच की इस्लाह इस सिनअत में इस्तेमाल होती है। सिनअत कहते हैं इंडस्ट्री में, यानी बैचिंग प्रोसेस किस इंडस्ट्री में यूज़ होता है। तो बैचिंग प्रोसेस जो होता है केमिकल इंडस्ट्री और बायोकेमिकल इंडस्ट्री में होता है, मेडिसिन्स बनाने में। तो यहाँ पे कह रहा है कोजागरी यानी सेरामिक बनाने में, इसमें नहीं होता है बैचिंग प्रोसेस। शीशा साजी शीशा बनाने में, इसमें भी नहीं होता है। फिल्ज़कारी यानी मेटलर्जिकल प्रोसेस में, इसमें भी नहीं होता है। तो ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। बैचिंग प्रोसेस सिर्फ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ होता है। नेक्स्ट है, फीसर ट्रॉप्स के अम्ल के ज़रिए पेट्रोल की तैयारी में ये गैस इस्तेमाल की जाती है। यानी फीसर ट्रॉप्स मेथड का यूज़ करके पेट्रोल बनाने के लिए इसमें से कौन सा गैस यूज़ करते हैं। तो फीसर ट्रॉप्स मेथड से पेट्रोल बनाने के लिए हम वाटर गैस का इस्तेमाल करते हैं। वाटर गैस कहते हैं H2 plus CO को कहते हैं, कार्बन मोनोक्साइड। नेक्स्ट है, फेनॉल और फॉर्मल्डिहाइड की कसीर तरकीबी यानी पॉलीमराइजेशन से ये प्लास्टिक हासिल होती है। यानी फेनॉल एंड फॉर्मल्डिहाइड को मिलाएंगे तो कौन सा प्लास्टिक मिलता है हमें? तो बैकेलाइट मिलता है, क्योंकि बैकेलाइट का मोनोमर होता है फॉर्मल्डिहाइड एंड फेनॉल। नेक्स्ट है, बॉयलर्स में स्केल्स के बनने से यहाँ पे पूछ रहा है क्या होगा। तो बॉयलर्स में जो स्केल का फॉर्मेशन होता है बॉयलर क्या करता है? वाटर को वेपोराइज करता है। बॉयलर जैसे ही वाटर को वेपोराइज करता है, कुछ सब्सटेंस बॉयलर में ही रह जाता है, जिसके कारण वो सब्सटेंस जो है बॉयलर के वॉल पे जमना शुरू हो जाएगा। जमने से बॉयलर के वॉल पे मोटी लेयर आ जाती है, जिसके कारण क्या होता है, स्केल का फॉर्मेशन होता है। अब स्केल क्या करता है, बॉयलर में जो वाटर वेपोराइज हो रहे हैं उसके कैपेसिटी को घटा देता है। और ये क्या होता है, हीट का बैड कंडक्टर होता है। तो इसमें से हमें आंसर चुनना होगा। बॉयलर की सलाहियत में इजाफा होता है, यानी बॉयलर की कैपेसिटी बढ़ जाती है, ये गलत है, घट जाती है, तो ये नहीं होगा ऑप्शन। ईंधन बर्बाद होता है, तो ये हो सकता है, फ्यूल बर्बाद होता है, क्योंकि जैसे ही स्केल का फॉर्मेशन हुआ तो बॉयलर को वेपराइज करने में टाइम लगेगा, तो बी ऑप्शन हो सकता है। सी क्या है, बॉयलर की धात सिकुड़ जाती है, यानी बॉयलर की मेटल सिकुड़ जाती है, श्रिंक हो जाती है। इसका सुटेबल आंसर जो होगा मेरे हिसाब से बी होगा। नेक्स्ट है, वाटर में sp3 इख्तिलात वाक़ होता है, यानी वाटर में sp3 hybridisation होता है। इस सालमे में यानी वाटर मॉलिक्यूल में बंद का जाविया ये होता है, यानी वाटर मॉलिक्यूल में जो बॉन्ड है उसके बीच में कितना एंगल बनेगा। तो वाटर का अगर स्ट्रक्चर बनाएं तो इस टाइप से होता है। यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, यहाँ पे लोन पेयर होगा ऑक्सीजन का। तो ये जो एंगल बनता है हाइड्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन का 104 डिग्री 5 मिनट, तो आपका ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है, लीड स्टोरेज खाना यानी सेल इसकी एक मिसाल है, यानी लीड स्टोरेज सेल का एक एग्जाम्पल है। लीड स्टोरेज सेल जो होता है रिचार्जेबल सेल होता है, तो रिचार्ज के दौरान इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जैसा काम करता है और वर्किंग के टाइम पे ये वोल्टेइक सेल जैसा काम करता है। तो लीड स्टोरेज सेल दोनों होगा, ए एंड बी ऑप्शन, तो ऑप्शन सी होगा। लीड स्टोरेज सेल को हम सेकेंडरी सेल भी कहते हैं। इसमें जो कैथोड लेते हैं लेड ऑक्साइड लेते हैं, एनोड जो लेते हैं लेड लेते हैं। ये याद रखिएगा, आपको हेल्प करेगा। नेक्स्ट है, ज़ेल में दिए गए कीमियाई अशिया में किस महलूल की मोलरिटी और नॉर्मलिटी एक जैसी होती है? यानी दिए गए केमिकल कंपाउंड के सॉल्यूशन का मोलरिटी एंड नॉर्मलिटी किस में इक्वल होगा? तो मोलरिटी नॉर्मलिटी निकालने के लिए आपको इक्विवेलेंट नंबर जानना होगा।
तो अगर हम NaCl को ब्रेक करेंगे आयन में तो एक कटायन आएगा, एक एनायन आएगा, यानी इसमें इक्विवेलेंट नंबर एक ही आ रहा है। तो इसीलिए NaCl का जो मोलिकुलर वेट होगा वो इक्विवेलेंट वेट के इक्वल होगा, इक्विवेलेंट वेट के इक्वल होगा, जिसे कारण मोलरिटी एंड नॉर्मेलिटी दोनों इक्वल होगा। तो ऑप्शन आपका सी होगा। नेक्स्ट है, कुर्राए अर्ज़ पर कसरत के लिहाज से तीसरे नंबर पर कौन सी गैस पाई जाती है? कुर्राए अर्ज़ कहते हैं एटमॉस्फेयर को या ओवर the earth, यानी एटमॉस्फेयर में स्ट्रेंथ के हिसाब से तीसरे नंबर पे कौन सा गैस पाया जाता है। अगर एटमॉस्फेयर में हम गैस के कंपोजिशन की बात करें तो पहले नंबर पे आता है नाइट्रोजन, उसके बाद आता है ऑक्सीजन, उसके बाद आता है आर्गन, लास्ट में आपका आता है हाइड्रोजन। तो तीसरे नंबर पे पूछा है तो आर्गन होगा। नेक्स्ट है, हयातियाती तनवी यानी बायोडाइवर्सिटी को इससे ख़तरा नहीं होता, यानी बायोडाइवर्सिटी इसमें से लॉस नहीं होगा। किससे लॉस नहीं होगा? सैलाब की बात करें यानी फ्लड की, तो फ्लड के कारण बायोडाइवर्सिटी लॉस होता है, क्योंकि फ्लड की वजह से क्या होगा, बहुत सारे नेचुरल हैबिटाट लॉस हो जाते हैं। सनअती तरक्की यानी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट या इंडस्ट्रियल ग्रोथ, इंडस्ट्रियल ग्रोथ के कारण भी बायोडाइवर्सिटी लॉस होता है, क्योंकि इंडस्ट्रियल ग्रोथ में कहीं ना कहीं फूड प्रोसेसिंग होगा या मेडिसिन का मैन्युफैक्चरिंग होता है, जिसके कारण हमें डिफॉरेस्टेशन करना पड़ता है। डिफॉरेस्टेशन करने से भी बायोडाइवर्सिटी लॉस होता है। शिकार करने से यानी हंटिंग करने से भी बायोडाइवर्सिटी लॉस होगा। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं सब बायोडाइवर्सिटी लॉस करने वाला है, तो डी ऑप्शन होगा। इनमें से कोई नहीं ऐसा ऑप्शन है जो बायोडाइवर्सिटी को लॉस नहीं करता हो। नेक्स्ट है, जब तामिल की तपिश में 10 डिग्री सेल्सियस का इजाफा होता है तो तामिल की रफ्तार में डैश होता है। तामिल कहते हैं रिएक्शन को, तपिश कहते हैं टेम्परेचर को। जब रिएक्शन के टेम्परेचर में 10 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज़ कर दिया जाए तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा? रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा 2 टाइम्स इंक्रीज़ कर जाएगा। तो आपका ऑप्शन क्या होगा? 2 गुना या 3 गुना इजाफा होता है, यानी बढ़ जाता है, बी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, किसी शय की दाखिली तवानाई यानी इंटरनल एनर्जी मुनहसिर होती है। शय कहते हैं मैटर को या ऑब्जेक्ट को, यानी किसी मैटर की इंटरनल एनर्जी डिपेंड करती है। किस पे करती है? जो उस मैटर में प्रेजेंस मॉलिक्यूल्स रहते हैं उसके नंबर्स पे, यानी शय में मौजूद सालमों की तादाद पर। बी ऑप्शन करेक्ट होगा। सो स्टूडेंट, बाकी क्वेश्चन फिजिक्स के नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। And if any doubts regarding this questions then please comment your question in the comment box. I try to reply your answer. Thanks for watching.